के आपका हर्दिक स्वागत अमेननन्न मैथमेटिकी जिसमें आपके एड्वांस मैच इस मैथ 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 के तोपिक चंड़ा था सांकी की यानि केंद्रे परवरतिय और किस प्रकार से हम इस के आंसों को निकाल सकते हैं और यह आप पर पैसे पार हो तो अपने चेंडर को मतलब जो भी आपकी कर वाली क्लास होई थी लगातार कंटियूनियों लेते रिए जिससे आपका जो भी कॉंसिप्ट है वो किलिए लगातार किलिए रफ हो सकी अन्यता आप अगर बीच में क्लास में आओगे और किसी डायरेट एक भाव को थोड़के दूस है हाँ तो देखिए और मौटिवेसन लाइन के साथ आपके साथ कुछ ऐसे भी होना चाहिए कि मोटिवेसन भी होना जाए तो हमारा जोस और अच्छी तरह से आपका जो भी सफ़लता का मौडवियर है उसको अच्छी तरह सकते हैं अब देखिए जिंद्गी में तपीश कि किसी भी परकार की प्रोब्लम आ गई अनेक खट clumsy आ गई तो आप उसे मतलब थास का ताप बहुत तेज होता है लेकिन उस ताप के वज़े से समुद्र का पाणी कभी भी खतम नहीं हो सकता समुद्र एक अंठाक है उसमें पाणी को मतलब जो भी आपका सुका समुद्र कभी भी सुका नहीं हो सकता इसलिए आपको कहा रहा हूं कि आप किसी भी चैतर में उत् बैना चाहता हूं कि आप कभी भी खतास को करना वेटे हैं अगर आपका एक रास्ताबंद उता हैं दूसरे रास्ता अपने आप खुल जाता है तो उसे का भी ध्यान में रखना होगा तो आज ही कलास के हम चालू करेंए जो वी वेटिगत सत्रहनी, हमने वेट SIMD सत्रहने के बाद हमने से समांतर मादनें किस परकार से निकला जा सकता है इस परकार के हिंडियम की रूल में आप कि आज हम नेक्स्ट कॉंसेप्टर बात करेंगे कि आपका जो भी सतत्सरणी है उस सतत्सरणी के आदार पर हम समांत्र सरणी मतलब समांत्र मात्तने किस पतार से निकाल सकते हैं आप पर सतत्षरDING का मतल हैं का मतल्ब यहारा, जो भी आपका वर्ड अंत्रार रहता है, इसके हर यह कर ंंत्र ग्लास की हमने बात कीती, जो भी कोई भी अंत्र नहीं था, आध्रेट-क्रमा दे रखा था, अब वहारे this, अंत्राग के अनुसार आपको X का मान भी निकालना होगा, अलग से आपको X का मान भी निकालना होगा, तो देखे, सतत्सरनी के अनुसार, सतत्सरनी, अब यह सतत्सरनी होती क्या है, इस सतत्सरनी के अंत्रगत आपका X का मान होगा, जहां आपका X का मान होगा, उस X के अंत्र 20-30 और 30-40 इस प्रकार के अंत्रव को आप निकाल देजए। यहाँ आपके पास मैंने कल्ब बताईटी कि frequency यहनी 12 बारता यहाँ जो आपके apex में है 12 बारता कितनी है। आपके पास 0 से लेकर 10 बारत और 0 से लेकर 12 तक पांट चार छे चार आपको अब निकालना क्या है आपके पास क्या निकला आपके पास एक्स कमान नहीं निकला जबकि एक्स कमान किस प्रकार से आप इस वरक अंतरार को इस मान से निकाल नहीं सकते हैं यदि आपको मद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द होता है तो नilar के अंत्राइल स्रेकित आफका जो भी वरख अंत्रार होता है उस वरख अंत्रान को जोड़ के इसमें दोकां डूल कर दिया देताथ है जिस इंदार से 2 बन ब्राबबर 5 इसी परकार आपके पास त्टो बीस और तीस तीस बराबर दो यानि पंदरा यह आपका मद्देमान हो गए अब यहां आपके पास मद्देमान हो जाता है मद्देमान आपके पास हुआ पांच पंदरा पत्चीस पैटिस पांच पंदरा पत्चीस पैटिस अब यहां मुझे यह बताए कि आपके पास एक्स का मान क्या था जो आपके पास इस मद्यमान को मानते हैं हम एक्स का मान यहां आपके पास यह एक्स नव कर एक वरत अंत्राल के अंत्राल के रूप में मान जाएगा इस अंत्राल के रूप में आपका एक्स का मान होगा अब एक्स का मान यहां आपके पास क्या होता है व 150 35 70 140 अब यहां आपके पास fx का मान टोटल कितना है fx का मान आपके पास कितना है देखो 200 और 235 375 375 आप आपके पास fx का मान निकालना है fx याई शिग्मा आपके पास बोच उका होगा 10 19 19 अब यहां मुझे यह समांत्र माद निकालना है जो आपको मैंने अच्छी तरह से कोर्मेट को बता रखा था आपको निकालना के सत्र स्रेनी का मतलब यहीं है कि आपके पास स्रेनी वरग अंत्राल दे दिया गया है उससे वरग अंत्राल को आपका मद्दमा निकालना है और का जो भी यह प्रेटरन लग रहा था इस प्रेटरन के अदर पर आधारीत कारिये करना है तो यहां देगी आपके पास समांत्र माद्री निकारना है तो सिंग्मा यहां आपके पास यह 90 के फाड़े से कितनी बार कट रहा है कितनी बार नहीं कट रहा है यह लगवक नाइट वन सेवन एड बार आपका जो समांत्र माद्रे यह आज चुका है प्रकार की किसन है जो आपको समझ में आगया होगा इसी बिरा आदारीत करते हैं फिर अगले कॉंसेप्टी और बात करते हैं और आपको देखो आप यह दी चैनेरल परश्ट बार होना कि मैद में एक यह भूल होता है कि कड़ी से कड़ी जुड़ता है ना कोई भी सवाल आपके कड़ी से कड़ी जुड़ता है तो उसका कॉंसेप्ट अच्छी तरह से समझ में आता है और कॉंसेप्ट अगर आपके अच्छी तरह से समझ में आ गया है तो आप किसी भी परकार किसी भी परकार की बूक की या किसी भी परकार का पर्सन या क्यों जुठा सकते हो और उस क्यूंज के अंत्रकत आपको हुए किसी जुक्ता करते हैं इसी पर Mimi कि की glowing कि कोई सामी है कि sneaking के अंत्रकत आपको वोई सत्वाद दे रहता है sorry, sorry, sorry हाँ सर हाँ सर्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् आपके पास 12 बार्व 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 फ़र 2 2 1 िहां को मद्धिमान निकाना है तो आपके पास फ़िए मद्धिमाना आएगा 515 15 25 35 आपकोframes सरे multiply किना है ये a f हो गया ये x हो यह अपके पास यहां को आपके पास किना यहां कि कि आपके पास इसी के प्रकार आपका आपका का मान आपके पास होगा कि बीज चैनल बे मतलब आपके पास लेड़ सौह संघ को निकाना चैक के आपकास Sm समांतर मादे 1100 त तो समांत्र माद को जाएगा। आपके नेक्स्ट कियों पर हम न्य कौंसेट के और आपका जो समांत्र माद़्े था लगबग जिससे क्युश्व बनने वाले थे उन समांत्र माद़्े से मैंने आपको अचिपरे सो वह कौंसेप्ट करवा चुका हुँ और अब हम माद्धिका की और बढ़ेंगे जिससे आपका अनेछ फरकार की concept वो बाकि हो उसको अच्छी तरह से डिकाल सकते हैं आप देखिए कि मादिगा का हम मान किस प्रकार से डिकाल सकते हैं मादिगा मादिगा होती क्या है बाई मादिगा की जुरुत क्यूं scor сделते क्यु मादिगा का मान है आपके पास मादिगा मादिगा या मादिग मादिगा या मादिग मीडियम मीडियम इसमें होता क्या है कि जो भी आपका मादिगा की केंदर परविती की इस्तित्ती होती है वह यहाँ आपके पास किसी भी परकार की इस्तित्ती हो केंद्र प्रवत्ती के माप यानि आपकी संगी की आपकी जो भी संगी की राती है उसकी इस्तित्तिका माप होता है उसकी इस्तित्तिका माप होता है यानि जो भी आपकी कंडिसन होती है उसकी इस्तित्तिका माप होता है मादिगा का उप्योग गुनात्मक तथ्योग के लिए कर सकते हैं गड़िते वीविचनाए कर सकते हैं अनेय प्रकार से वीविचनाए कर सकते हैं जबकि यहां आपके पास एक most important fact देता हो दिया होता है और उसे के अनुसर आपको कारे करना पड़ता है लेकिन आपको इस बात को अच्छी दिने और जहान में रखकर ही बात करनी क्या आपकी इस्तिय है या इमान दारी है मतलब आपकी मानो ए बस तू अब उसके लाब या गुण या उप्योगी है या उससे होने वाले जो भी सुरोत है उनसे क्या नुकसान है क्या फाइदेमन्द है इन कि तथात्मन गुणों का दियान किया जाता है वैं मादिगा की अंदरगत किया जाता है जिसमें आपको विचले से मोटे रूप में बात को द्यान कों कि एक वर्ड आता है कि आपकी जो भी केंद्रे परवज्ती इस्तती है उसके इस्तितिका ग्याद करना और जहां आपका गुनात्मत माद्य होता है उन्हीं का म्यां निकाल सकते हैं जहां आपकी चत्राई होगी इमादारी होगी और किसी की सुन्दर्था बेमानी मतलब अन्य परकार की गौनिस्ट हो सकते हैं जिसमें आपकी किसी परकार की दोस्त वेद भाव नहीं कर सकते अब यहां इससे रिलेटेड कुछ इंपोर्टेट्ट फिक्ट और पतल मादी का अन्य हमेशा मद्देमान जो भी आपकी मद्देमान होता है यह मादी का किसी स्रणी का मद्देमान होता है क्या होता है भाव आपका माद्देका है इस माद्देका का जो भी आपके पास कोई स्रणी दे रही है मैंने आपको बतायता है कि वेक्तिकत स्रणी, खंडित स्रणी, सतत स्रणी इन्हें परकार की सतत होती है मतलब हैं यहां आपके पास कोई पां संक्या जाती है जो आपके पास कंडिशन और होती है आपको कंडिशन और बताओ कि कि इस कंडिशन के इतने मापके पास मद्दे मान आजाता है मद्दे मान आजाता है यदि इसी इस्तिती के मतलब दो पहलो होता है यहाँ एक तरफ तो पोजिटिव रहता है और दूसरी तरफ आपके पास negative होता है जो आपका मद्दे मान होता है इस इस्तिति के अंतरगत आपको negative और positive दोनुं मानों को बराबर equaliagnis करके आपको मान निका आना होता है उस्य हम मादिखा के रूप में जानते हैं और मादिगा को हम सतत्स्रणी व्यक्तिगत्स्रणी इत्यदी के नाम इत्यदी जो भी आपकी स्रणी बनती है उनके अनुसर दर्साई में करहां आपकी किन स्थिष्म करें को निकाँगा जाता है अब यह अपके पास सबसे पहले मादिगा स्रेणी मादिगा के अंत्रगत्ह किस्षे क्यों संकुल निकाल कौन सी इस्तिक्षी के अनुस्षा निकलते हैं मेडियों, यहां आपके पास है मेडियों यहीं मादिका आपको सबसे पहले कौन साब कौन सेप्षाइखा की मादिका का व्यक्तिगत्त स्रणी से व्यक्तिगत स्रणी से मादिगा व्यक्तिगत स्रणी से और फिर से आपको मैं एक बार दोराना चाहता हूँ आप वीडियो को लगातार कंटिनियों रूप से लिए इसकिप न करें अगर आप आपकी इचा है मैनत होने की किसी भी स्थिति में एक किसी एक पर्टिकुलर विशेस दूप पर नहीं कह रहा हूँ मैं यहीं कह रहा हूँ यहीं आप किसी भी लेक्टर लेते हो उस लेक्टर को आप लगातार लेजी लगातार लेने से आपका कनेक्टिविटी उस जो आपका लेक्टर आवएबल करा रहा है कॉंटेंट आवएबल करा रहा है उसके पर्टिया आपका विश्वास बढ़ेगा और मैं तो यहीं कहा रहा हूं कि आप जिस व्यक्ति के उपर विश्वार सकते अपनी सपलता यानि अपनी मेहनत करके सफलता असिल कर सकते हो ना तो उससे बढ़िया कोई आपके पास रास्ता भी नहीं हो सकता है सपलता से दुनिया जीती जा सकती है लेकिन कभी यह एक इसतान से ना टिक कर अनेक इसतान बग्णी जाने के बजाए आप यदि एक इसतान पर टिक जाऊ गे तो आप कि सपलता चाहां लग जाए है अब यहां आपका पहला concept है कि व्यक्तिगत स्रेणी से मादिका निकालना अब व्यक्तिगत स्रेणी से मादिका किस प्रगार से निकाले जाते हैं आपको मादिका व्यक्तिगत स्रेणी के सबसे अंतरगत आपको सरवफर्तन कार्य क्या करना है कि जो पर आपको संक्या दी वरती है यदि आरोई है और आरोई है इन संक्याओं को आपको करम के अंतरगत लिखनी है अब करम के अंतरगत बाई बढ़ती हुई स्रीज यहां से बढ़ती हुई स्रीज यदि आपके पास गर्ती हुई संक्या स्रीज देती जाती है तो गर्ती ह बढ़ती वही संख्या यह अंध्र वह से निकाल दी जाती है यह आपके और और करम की बात होगे अब इसको हम निकालते हैं और कैसे और इसका फॉर्मेट किस प्रकार से आता है विडियम को आप आहिम से दर्सा ते हैं आपका मादिका का सवाल होता है मादिगा n प्लस 2 सही है या n प्लस 2 n प्लस 2 वापद n प्लस 2 वापद होगा क्या यह मादिगा का सुप्तर सही है जहां आपको गलती ओनी की इच्छा होती है और आप गलती करते हो उस इस्तिती में आपको दोराता हो कि आप यहां गलती कर सकते हो आपके पास आप यह विचार लगाओ के कि मादिगा है तो सम संख्या में आ सकती है विश्म संख्या में आ सकती है उस sum और we sum के चक्र में ना पड़े आपके पास only यहां दो की जगए एक आएगा तो आपके पास n by n प्लस 1 by 2 यह है आपका n वापत आगया यही आपका मादिगा का सुप्तर आगया अब यहां आपको मैं क्योशन बताता हैं क्योशन पर आदा है जिससे आपका कॉंशिप्ट अच्छी तरह से समझवें आज़ाएं अब यहां आपके पास n क्या है फुल total numbers की संक्या है आपके पास ठीक है भाई आपके पास n क्या है आपके पास n एक total numbers क्या है अब यहां क्योशन मैंने बता हूँ वेक्तिकल स्रेली से निकाना है तो आपके पास 5 6 8 5 6 8 3 2 4 3 7 4 3 7 3 2 4 3 1 6 यह कोई आपके पास स्रेली है अभी इस स्रेली को आपके मादिका निकानी है अब यह है आपको देदी की और आपको मीडियम निकानी है तो आपको मैंने क्या बताएगा आपको स्रोप्रतम कारी क्या था आपको स्रोप्रतम कारी था जो भी आपके संक्या है उसको और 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 लगाना है या बादेता नहीं है कि आपके पास 6 एक बार था तो आप उसे एक बार लिए जो में आके पास जितनी संक्या आपको परदस्टित कर रहे हैं उसकी पारम बारता करें पूरी संक्या आपको लिखना पड़ेगा, आपके पास देखो 1, 2, 3, 2 के बदा पिर 3, 2 बार आ रहा है है तीन दो बार आ रहा है फिर आपके पास च्यार पांच छे कितनी बार आ रहा है दो बार आ रहा है छे आठ यह आपके पास कुल संक्या होगी अब यहां आपके पास मैंने यह बताया था कि एन का मान क्या होगा एन का बात यह टोटल संक्या कितनी है आपके पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 plus 1, 2, बरावर 10 by 2 यहां आपके पास 500 अपद होगा अब यहां आपके पास 500 अपद कौन सा होगा यहां से आपको गिरना है 1, 2, 3, 4, 5 यह आपका 500 अपद आ गया यही आपका 500 अपद आ गया और यहां का मादिका का माद आ गया अब यहां देखे समझने की बात यह है आपके पास 9 टोटल सिंख्या थी उन में से मादिका निकाल नहीं थी मद्डे मीडियום सब्द निकालना था मीडियम याशन माद्डे बीच वाला सब्द देखो नो सब्दों में नो अंकों में से चार अंग इदर आ गए और चार अंग इदर आ गए जो आपका एक मद्द मीन अर्थ मीडियम सब्जगा वो उसे हम मादिगा की नाम से जानब जाते व्यक्तिकत स्रणी के नाम से आपको मैंने कॉंस्प्ट बताया है इससे पर आधा तने टार के आगड़े देए नो आपको आप अच्छी तरह से लिखे पहले दो आपके पास कोई आगड़ी दे रहे हैं 2 3 5 7 5 7 8 8 9 इलेवन वे तोईल्वे तोईल्वे के निम्ण आगड़े हैं इनका आपको मादिगा निगानी है तो यहां देए आपके पास totalmente तोटल नम्मर से कितनी हो गई वन पाई यही वा पद निकालना है आप पहले सब सब्सक्राइब क्या था आप यह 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 पहले अपने आप से हैं तो आपको कोई प्रविक्तित नहीं गए एक दो तीन चार पांट चैसाथ आड़ नौँदस ग्यारा आपके पास कितने हूए जी कि 11 है तो 11 प्लैस 1 वाइट तू ऋ यानि 6 सेुट्वा पद गो名 सा होगा रिधाकम सेुन शाट्वा प यह हो कि आपके पास अल्मिये यह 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 आपके पार आठ जाए है माधी गाका मान ऑंपके पास और आठे अजाए अब ए फिर से क्योशन ठेयरी के रू Aunty रूप में किस प्रकार से क्योशन आते हैं उन 3 वाले ट्रव सन के नंदर गरद क्या माज़िपथा क्रीप्रभाह और पर उसकी स्थित्ति पर क्या बहुत पढ़ेगा सील आ थोरी वी त्वसन समझेए आरवी करम में विरिश्थित प्रेक्षनों को एक से ग्यारे बारे 14 पंद्रे X प्लस 1, X प्लस 3 20, 23 और 25, 27 की मादिगा 17 है तो X का मान निकालिए यानि X का मान बताइए मुझे आप देगो यहां आपको क्यूसल दे रखा है कि आपके निमे परकार के आखड़े दे रखे हैं उन आखड़ों के अंतरगत आपको मादिगा दे रखे हैं और मादिगा देने के बाद आपके पास कुछ आखड़े इस परकार से दे रखे हैं उसके अंतरगत X को इंकलूट कर दिया गया वो आपका X आता है उस X का आपको मान निकालना है आपको सरव परतम कारी क्या करना है जो आपको आज यो दे रखे हैं प्रेक्शन प्रेक्शन दे रहे हैं और आपको यदि पहले से चेंज के वे हैं तो आपको जो भी एक तरफ है और जो आपके साधर में संक्याएगी उसको जोड़ना है फिर आपके मादेगा की ब्राबर निकालना है तो देखें आपके पास किस प्रकार से क्विश्ण को दे रहा था कि 11 12 11 12 14 15 14 15 एक्स प्लस वन एक्स प्लस थ्री 20 23 27 पीश तेइस यहां पच्चीस हो रहे है 27 यह निकिल पच्चीस हो रहे है 27 यह अब यह मुझे यह बताए आपके पास मादिगा का मान क्या था मादिगा आपको दे रही थी कि M बराबर N प्लस 1 बाइट 2 अब N कमान यहां कितना है आपके पास N कितना है एक दो तीन च्यार पांच क्यों गिने जाएगा पांच छे साथ आठ नो दस दस आपके पास मादिगा दे रही थी कि पलस 1 तो तू बराबर 5.5 प्लस यहां अब यहां आपके पास क्योंसर इस्तिति आती है कि इस परकार की इस्तिति आने पर बाइट तो हुआ है बराबर म नहीं कटे तो आपके पास कोई भी संक्या सेस्पल बज़ती है तो उस इस्तिति के पास आपको एक पो जो आपका दे रहा है बराबर में कट रहे हैं वो संक्या और एक उससे बड़ी तो आपके पास यहां if 5.5 पांच का अर्थ यह है कि पांच वापन प्लस छटवापन औ और इसका मादि का, यह इस पॉंच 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 का अर्ड था, तो आपके पास तक प幹पकत है, एक, दो, तेन, चार, पbench, यह आपके पास प्युद्ह को आपके छ्टवापद के है यही था अब यहाँ संक्या, मतलब आपको संक्य कुत्नी? आपके पास माद्दे माण कितना दो दो दे रखा था दो दे रखा था और आपको माण यहीं भी दे रखा था कि आपके माण सुरुआत में आपको क्यूशन में दे रखा था कि सत्रा क्या है इसके मादिगा है 17 आपके पास मादिगा है तो देखें यहां कितने आते हैं 2x 2x और 1 4 और 2 बराबर 17 तो यहां देखें यह क्यूशन किस प्रकार से आपके पास कटोत्री में हो रहा है यह क्यूशन आप कटोत्री में करोगे तो आपके पास 2x प्लस 4 34 यानि 2 से मंटिकलाई हो जाएगा तो आपके पास यहां काटेंगे तो लोगों x बराबर 30 तो x का मान आपके पास 15 आजाएगा x का मान आपके पास 15 आजाएगा यहां आपके पास x का मान 15 आजाएगा अब देखो 15 का मान को आप जोड़ते हो यादि आप इसके अंद्र एक पंद्रा का मांग जोडते हो यहाँ, तो आपके पास यहाँ जाएगे 16 और 15 इसमें जादव 18 अब यहाँ, देखो यह संक्या, आपके पास मादिगा उत्र की जांच किस प्रकार से निकाल सकते हैं, आपके पास एक समान रहां 15 पंद्रा, तो मै ने आपको क्या बताता कि आपके पास जो भी यह आपके पास कोई भी संख्या आती है अब यहां संख्या कितनी थी वही दस तीन पांच पॉइंट पांच तो देखो सोड़ा पलस अठारा और दो यही कार्य करना था तो चोंतीस बटा दो यहीं आपका मेडियम था आपको उत्तर की चार्थ हाथो हाथ निकान नहीं है जिससे आपका यह कॉंसेट्ट के लिए हो जाए कि आपका क्यूशन सही है या गड़त है आप गड़त दीसा में जारी हो य अब देखो आपके पास क्यूशन माधिका का कम देःगा है उसी माधिका के किसन निम्र परकार के आप से लिए है ओन हो में आपको यह को जाता है कि किसी भी प्रकार की आपड़ी दे रहे हैं आप उस आपड़ों को सोल करने के पस्याद आपको पता चलता है कि कोई माइनर मिस्टेक होगी जो आपको आपको आपड़ी दे गए थे वह गरत आपड़ों से मादिगा निकल गई और जो आपका सही मादिगा थी या सह प्रकार के क्यूषन आते हैं आपके पास तो वह वह किसी सता से और केसे मादिगा का आंसर निकाल सकते हो तो देखिए प्योसों को अब नेक्स्ट इस स्थिति पर देखते हैं पद्दों की मादिका निदारित की गई थी 32, 12 32, 23, 17, 28 32, 23, 17, 28, 23 बाद में पाया गया कि गुंतीस की जगाएं गंतीस से 17 लिखा गया है था और अब परिवर्टन मादिका क्या होगी देखिए आपको क्यूशन यह दे रगा था कि 12, 17, 30, 25, 28, 32, 23 यहां इसका मादिका तिर्टन यह था आपके पास अब यहां आपके पास मादिका कितने होगी 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7 तो आपके पास मादिका यहां तो आपके पास मादिका कितने होगी मादिका आपके पास होगी 25 अब यहां चेंज करके कर्णिशन क्या दे रगा है कि आपके पास दूसरी कर्णिशन क्या दे रगा है कि यहें पाया गया कि गुंतीज की जगह अब यहाँ गुंतीज है नहीं है गुंतीज की जगह गलती से सत्रा लिखा गया भाई गुंतीज की जगह भाई आपके पास है गुंतीज की जगह गलती से सत्रा लिखा गया गुंतीस लिखोगे यहां आप गुंतीस लिखोगे तो यह आपके पास इधर जाएगे तो यहां आपका नया चेंज परिवते स्रीज होगी वह श्रीज नई नई स्रीज कौन सी होगी आपके पास बारा बारा अब सत्रा तो हम लिख नहीं से थे क्योंकि सत्रा की जबत गुंतीस दिखाई दे रहा है तेरा बारा तेईस पत्चीस अठाइस और गुंतीस ठीक है गुंतीस 32 33 क्या मैं सत्रा लिख सकता हूं क्या यहां मैं सत्रा लिख सकता हूं लिख सकते हैं हमारे बहुत नटने वाला हमें तो करने वाले कारे हो और हमें मिटाने वाले क्या मैं इस सत्रा को यहां लिख सकता हूं नहीं लिख सकते हैं क्यों नहीं लिख सकते हैं क्योंकि आपको कं गलति से मुणाँ किया है तो आपको के जग को 17 लिखना तो आपको सत्रा नहीं लिखा जाएग यहां अब देख ले आपका इस सिंद्य कि प्रोगेस रिपोर्ट में है इस प्रोगेस रुपोर्ट के मादिक पूछा चाएं तो new जो आपका नया मादिका होगा वो क्या होगा देखिए 11,34 5,6,7 वह संक्या है आपको 7 प्लस 1,2,8,2,4 1,2,3,4 आपके पास मादिका नया मादिका आपके पास 28 मादिका आ गया ठीक है बाए आपको क्योёт्ट दे दिया उस आप्ड़ों में एक संध्यो इस प्रकार से दी जाते हैं कि उस संध्यों की इसया में पर फ्रबाव पड़ा तो दूसरे संध्या निगाने पर क्या प्रबाव सब Vander लुंक जी पर आधरी भेर मैं को बेखते हैं क्या मांद्री का सबेखा इस निमें लेकित सरड़ी मांदD का भीष Sn आप देहों आपको फिर से वही रिखा कि आपका मांदD D is दे रखा है, माद दिगा 20 दे रखा है, X, X प्लस 6, X प्लस 16, X प्लस 22, X प्लस 30, X प्लस 40 हो तो X का मान निकाली, आप पास X, X प्लस 6, X प्लस 10, X प्लस 6, X, X, X प्लस 22, X प्लस 30, X प्लस 30, X प्लस 40, यह है, यह आपकर दे रखे हैं, इस्तिमादिका यह दे रखे हैं, तो आपको X का मान निकालना है, तो मुझे यह बताए, आपके पास यह टोटल से के कितनी हो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे, प्लस 1, और बराबर दो, साथ बर दो, बराबर तीन पॉइंट पांच, यह टीन, बटा पांच, यह टीन, अब मुझे यह बताए, आपके पास, साड़ा पॉइंट तीन का मतलब क्या है, मैंने बताए, कि पास पॉइंट पांच का मतलब पांच उच है, और यह टीन, और चार, तो आपके पास तीसरी से क्या खोड़ी, यह यह, और यह, यह, तो, एक्स प्लस सोड़ा, प्लस एक्स प्लस वाइस, तो टू एक्स प्लस अठाईस, सोरी, टू प्लस अठाईस, ब्राबर मादेगा आपको बीस दे रगा है, ब्राबर मादेगा आपको बीस दे रगा है, ठीक है साथ, भाई, बीस आपको दे रगा है, तो आपको बीस यह नही 40 तो यहां देखिए आपके पास 2X प्रेस 38 बराबर 40 तो 2X बराबर यहां 40 से 2 गया तो X का महान आपके पास 1 आया है अब यहां X का महान आपके पास 1 आजाता है अब देखें इस स्रीज को हमें उत्र की जाच निकालना है आपके पास X कमान यह आगया है यदि आप इस स्रीज के अंतरगत एक रखते हो तो देखिए किस प्रकार से स्रीज बनती है 1 X में जोड़ा 7 X में जोड़ा 17 X में जोड़ा 23 X में जोड़ा 31 X में जोड़ा साथ यह दो तो आपके बास साधी तीन देर रहता साधी तीन अब यहां मुझे सोरी आपके पास एक रहा है अग्षा अग्षा इसा पेंट टपक गया है द्याना रहे है किसल्ट पेंट टपका है तो मतलब कि इसोनाने की संमावना है और यह चैप्टर भी मोस्ट है क्यों यह चैप्टर इसले मोस्ट है यह एग इजीव आसाल में है मैत्थामेटिक्स की आफिवाक्षा में आपको आक्ड़े अची तरे से याद हो जाते और में जिसमें थोरिटिकल पार्ट भी होता है इसलिए पहल पढ़ा है सब आप अच्छी तरह से यादगरो तयारी कीजिए यह आपके क्विशन कंपेटिशन में लाने वाला है तीन और पांच तो सत्रा प्लस तेज़ तो आपके देखिए जीरो ठीक है और यहां आपके पास कितना थे तीन चार दो तो आपके पास पीस यह 20 मादिका थे नहीं यह बस आपको उत्तर की जहां थात्तवाद निकान नहीं हैं जिससे आपके किसी भी प्गार की कोई चैंज उस कॉंसेट को अच्छी तरह से द्यान में देने की बात है मैंने करवाली कलास में एक चीज बोली थे आपको किसी संक्या का मद्दे मान दे दिया जाता है किसी संक्या का माद्दे दिया जाता है उस माद्दे के अंतरगत कोई संक्या है उस संक्या का आपके पास माद्दे दे दिया जते हैं उस माद्दिका का मान है आपके पास इस माद्दिका के अंत्रगत किसी भी प्रकार का कोई प्रबाह नहीं पड़ेगा कोई सरेणी है कै अंत्रगत माद्दिका का मान दे दिया है य। इन संक्याओं में कोई संक्या और जोड़ दी जाते हैं तो माद्दिका की मान promoting कोई प्रबाह नहीं पड़ेगा देखे क्यों नहीं पढ़ेगा किसमगे को संक्याओं की माधिका दी गई हो तता इस तरछ नी में एक संक्या माधिका छोटी वाए एक माधिका से बड़ी संक्या को जोड़ दिया जाए तो माधिका में कोई पररुटित नहीं होगा मतलब आपके पास कोई संक्या चोटी है और कोई संक्या बड़ी है और यदि इसके अंतरगत मादिगा का मान जोड़ दिया जाता है तो इसके मान के परबाव के अंतरगत कोई परबाव नहीं पड़ेगा कोई भी मान के अंतरगत परबाव नहीं पड़ेगा कि 10 संक्यों की मांदिगाож 20 है रहा है और यदि सरेनीं में 5 सत्था 25 को जोड़ दिया जाए जोड़ दिया जाए तो 12 संक्याओं की Chyap होगी है कि आपके पास चुछाट में जस्क्राइब और पांच और पच्छीश और दी तो आपके पास कितनी होगी यह टोटल बारेस अंग्या गए इस आपके पास कोई भी संक्या है लगाता कोई 10 संक्या है उस 10 संक्यां के अंतरगरों दो संक्या और बढ़ा दी जाती हो गयद खर्म醉 और ओर कि अधर यजाती है तो तो मुझे यहं बताए, आपके पास, यदि आपके पास 2 रहता है तो W X पलस ONE by two मेझाती किया इसमें प्र करूलतित होँ नहीं होँ यदि आपके पास यह सर्घाती है किये प्र कुछलीगों नहीं पूलतित होगा आपके पास इसी प्रकार कितने संच चयाती ? 4 संच चयाती पलस 1 थी बब़ारबर फंस वटा नग दो इसी प्रकार आपके पास कितने संच चयाती ? 2 पलस 1 दो बब़ाबर 3 वटा पांस यहीं तीन यहीं 1 य सही ज़िएत ज़िए 10 था पांस और यह revolution इस पड़ेगा अब नेस्ट क्योशन करते हैं इस पर आधार और आप तो देखो इस स्रीज को अच्छी तरह से समझो और कोशिश करो कि किस प्रकार से क्योशन को यह आपको हो रहा है कक्सा के दस विदार्थियों में से तीन विदार्थी फेल हो जाएं देखो सर बाइक कक्सा के दस विदार्थी है आपको देखा है कि कक्सा में दस विदार्थी है कक्सा में दस विदार्थी है कक्सा में दस विदार्थी है इन में से तीन विदार्थी फेल हो जाते हैं तीन विदार्थी फेल हो जाते हैं सेस विदार्थियों के अंक निमन प्रकार से है सेस अंक देख 15 30 33 34 कि इख तेगा को कैंग सामें 10 विदार्ति जिसमें 30 विदार्ति अगी तुचे और जो पास वी दार्तियों कि अनके निमन प्रकार गए है एक दो तीन चार पांप छे साथ आपके बताए आपके पास साथ डेटा है तो तीन को आपको फिल कर रखता तो आपके पास जो तीन फिल विदाती के संग्या है उसको X1 X2 X3 यह मानेंगे और फिर मैरे को बात करणी आ चाते है निकालने नहीं आप मारे पास किसी भी प्रकार की दिल राथ करने पड़े लेकिन हमारे को सेलेक्शन लेना है तो वर्धी पहनी है बैस इसी परकार आपका स्वाल निकालना है तो स्वाल जो भी कर्विटिशन है उसको निकालना है अब देखें अब यहां क्यूशन आपके पास दे दिया कि आपके पास 10 प्लस 1 11 वाई 2 5 और 6 यह वही बात आपके पास सवारा मतलब 5.5 तो आपके पास इस 5.5 का मतलब क्या हुआ कि 5 वैं 6 मन्त को जोड़ो जटवा पज़ो और उसके अंतरगत डिवाइड गिना है तो आपके पास देगे आपके पास जोड़ के अंतरगत क्या 1, 2, 3, 4, 5, 6 वैं सिरीज के अंतरगत जोड़ोंगे वैं x1 x2 x3 तो आपके पास 5 और 6 वैं 6.2, 4, 3, 2 आपके पास 17 मादिगा आगया आपके पास मेडियम शांट्रा आगया ठीक है इस प्रकार के अंतरगत आपके पास मादिगा संट्रा आगया दो क्यों सुनों और करा दूँ फिर आपके पास नया कॉंसेट कल वाली क्लास में करेंगे जिससे आपको अच्छी तरह से समझ में आदे निमले कि स्रेणियों की मादी का 15 है और एक्सल इनका मान दे रहा है तो एक्सल का मान निकालना है देखें आपके पास निमले स्रेणिय यह दे रही है उन स्रेणियों के अंतरगत जैसे आपके पास कुछ डेटा दे रहा है जैसे इसका मादी का आपको पहले मादी का भी दे रहा है कि मादी का आपके पास 15 है और निमना आप रहे है एक्स वन देखो आपके पास है एक्स प्लस टू एक्स प्लस टू एक्स प्ल्स दिस एक्स प्लस देस X plus 30 X plus 40 यह इन आप रो के आपके पास मादिगा निकाना है तो मुझे यह बताए आपके पास यह कितने पद होए 123456 यह आपके पास 6 पद होए अब यहाँ आपके पास 6 पद होए तो आपको पास वह निकाना है N plus 2 N plus 2 N plus 1 by 2 तो यहां आपके पास तीसरा और चौता पत कौन सा है तीसरा और चौता पती है आपके पास प्लस दस प्लस एक्स प्लस दस देखो दस प्लस दोनों संक्य उता गी दोनों संक्य आपके पास उतर गी सुरी एक मिन दस ता क्या था है यहां पर आपनों में कुछ कमी है स्वारी यहां आपके पास 18 है बड़े अरे अभी जांच कर लिया नई फिर दगती होती है यह 18 है ठीक है आपके पास 2 निकाना है बाइस दो संक्यातों 2 निकानी है और आपको मान 15 मादिका देरेगा तो 2x परस 28 30 2x 2x ब्राबर 1 यह स्वार मैं पेले भी बता रखा हूँ बहुत अच्छी तरह से बता रखा हूँ तो आपको देहान दे कि किसी भी प्रिकारवा एक्स उमान निकाना है ब्राभू उसमें रखना है और सबसे मेहतुफूर नोश्ट आपके कि आपके पास मादिगाशंत्याओं का वी जे वेंचख पूछा जाए बै कोई भी आपके पास मादिगा है इन मादिगा का एलजेब्रा बीजे वेंजक पूछा जाए बै बीजे वेंजक से बीजे वेंजक से बै बीजे वेंजक से आपके पास कोई आंसर पूछता है इसका तो आपको मादिगा नहीं निकलेगा नहीं निकलेगा और नहीं निकल स सकते हैं जैसे कि 10 संक्यां का समात्र मांद्दे 20 है तो इनका योग पर क्या प्रभाव पड़ेगा यही admitted 000 का मैं और यहीं के मूद जाने होँ आग शेरी विर्वान और आगे हमेशा सबोर्ट करते हीं और आप मैंने आपको पहले बता था कि किसी भी प्रकार के आपके पास सफ़लता आये उन चुनतियों पर आपको तपिस कर मतलब हतास नहीं होना है अतावास नहीं होना है उनको आपको डटकर और सामना करना पड़ेगा और सपलता हसिल करनी पड़ेगी और क्लास को लगाता लेते रहे नए नए आपके पास फिक्चर्स देखने को मिलेंगे और जय हिंद आपको धनीवाद यहीं सदा आगे बढ़ते रहे और चोटे बड़ों का भी समान करते रहे